वैसे तो पुलीस की तमाम ऐसी तस्वीरे सामने आती है जिन में पुलीस का नेगटिव चहरा दिखता है लेकिन हर दोई में पुलीस का एक ऐसा इंसानियत भरा चहरा भी सामने आया है जहां नुमाईश मेले में कुछ बच्चे अपने माबाप से पिछड गए ऐसे में हर दो तो पुद्र कर दिया पुलिस कर्मियों के इस कारे पर उनके अफसर उनके जहारना करने में जुटे हैं तो वहीं आम लोग भी पुलीस की जम कर तारीफ करें हैं यह तस्वीरे कोट वाली शहर इलाके की नुमाईश मेले की है पुलीश बिछड़े बच्चों को उनके माब तो वर्षों से अधिक समय से लगातार नुमायष मेले योजन होता चला आ रहा है और इस वर्ष भी नुमायष मेले का योजन किया गया'll जिसकी श्रक्षा व्यवस्ता को लेकर सो से ज्यादा पुलिस कर्मियों के से नाती की गई और इस हर गत्वीदिक पर नजर रखने के लिए 16 CCTV कैमरे भी लगाए गए थे मेला कोतवाली में पुलिस वक्षव वस्था को लेकर चप्पे चप्पे पर तहना थी इस मेले में रोजाना 25 से 1000 लोग आते हैं जिनमें शहरी लाके के साथ साथ ग्रामीन लाकों से भी लोग भारितादार में शिरकत करते हैं ऐसे में नुमाईश मेले के में शुरुम होने से लेकर अब तक मेला कोतवाली पुलिस 66 बच्चों को उनके माबाप से मिला चुका है दरासल यह बच्चे मेले के दुरान अपने माबाप से बिचड गए थे कोतवाली पुलिस ने मुनादी करवा कर बच्चों की तलाश की और उन बच्चों को खोश कर उनके माबाप से मिलवा कर उनने उनके सुपुद्र कर दिया बच्चों के माबाप जहां पुलिस के इस कारे से बहत खुश हैं और पुलिस का शुकर गुजार करते हैं तो वहीं विभाग्या अफसर भी अब पुलिस कर्मियों की वहावाय करने में जूटे हैं हर दोई से शाहिद अले की रिपोर्ट जिले में नुबाइश कायोजन चल रहा है पिछले एक महीने से लगातार लगभग वी सेजर पेशल की रोज की भीड़ आती है वहाँ के और लोग खरिदारी करते हैं वहां पर कई सारे स्वह होते हैं उनको भी देंखते हैं इसके दरन कई सारी एसे गटने गटे जिसमें बच्चे छोटे बच्चे अपने माबाप से लिछोड़ गए थे ऐसे चाषट बामनों में पुलिस ने अच्छा करवाई करते हुए और उन बच्चों को उनके बाबा इनको ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल